क्या Sapna ने ये घर छोड़कर गलती कर दी है? क्या उनको प्रॉपर्टी में हिस्सा लेना चाहिए था? इससे रिलेटेड कुछ बातें करेंगे। साथ में ये भी बात करेंगे कि किस तरीके से अब Sapna को Defaming करने की कोशिश की जाएगी, किस तरीके से उन्हीं के द्वारा बनाए गए Channel को, उन्हीं के द्वारा Promote किए गए Channel पर अब उनकी फेक वीडियोस या फिर ये कहे कि उनको गलत ठहराने वाली वीडियोस आने वाली है। ये बहुत ज़्यादा उम्मीद की जा रही है फ्यूचर में कि Sapna के साथ को उसको डिफेम करने की कोशिश की जाए, जिससे कि वो सोशल मीडिया से डिप्रेस हो जाए या फिर सोशल मीडिया उनको छोड़ना पड़ जाए और ये लोग जो हैं Sapna को दबा के फिर से अपने घर बुला ले और फिर से इनको कुछ ना दे, फिर से इनके साथ में ही ये चीज़ें करे। इस तरीके की चीज़ें आ रही है। आइए बात करते हैं इसके बारे में। नमस्ते, मैं हूं नताशा, स्वागत है आपका Niku Choudhary reaction में। तो अभी बात करेंगे यहाँ पे Sapna के बारे में। जैसे कि मैंने बताया कि मेरे टॉपिक क्या क्या है, अभी किस वीडियो में किस रिलेटेड बात होंगे। देखिए, Sapna ने एक Channel खड़ा करा, Sapna ने खड़ा नहीं करा लेकिन Sapna के सपोर्ट से ज़रूर खड़ा हुआ था। The rott shorts Channel आपको पता ही है, वो Channel अपनी मर्जी से Sapna ने Anshu को दे दिया कि भाई चलो मेरे पास में तीन Channel है, एक पर ये काम कर लेगी, जब ये मेरे साथ इतनी मेहनत करती है तो इसको भी कमाने का हक है। दूसरा रीज़न ये भी था कि जो स, स, उसके फादर थे, यानी कि Anshu के फादर थे, वो ये चीज़ चाहते थे, तो उसके तहत Sapna ने Channel उसको दे दिया। ठीक है, वो सब चीज़ें हुई। अचानक से इनके घर में लड़ाई झगड़े होने शुरू हो गए। एक साल पहले तक कुछ ऐसा ज़्यादा नहीं था, लड़ाई झगड़े शुरू हो गए, Defaming शुरू हो गई। इतना ही नहीं, अपनी सास के कहने पर इन्होंने इनके परिवार वालों को, सास के परिवार वाले के भी Channel Promote किए। जैसे कि जो Anshu है उनके ताऊ के लड़के का Channel Promote किया, और शायद इनकी मौसी की लड़की वगैरह या कुछ है उनके भी Channel को Anshu ने Promote किया, उन्होंने Promote किया जो Sapna ने, बट उनको इतनी परमिशन नहीं दी गई, या फिर ये कहे कि Sapna ने कभी अपने भाई का Channel Promote नहीं किया, क्योंकि अगर वो करती तो शायद फिर से वही जलन होती। आपको याद होगा एक वीडियो जब Sapna अपने घर जा रही थी तो इस, इनका भाई भी आया हुआ था, तो भाई ने कैमरा खोल के वीडियो बना रहा था, तो सास के उस वक्त वर्ड थे कि इसको बोल कैमरा बंद करेगा, इसको बोल कैमरा बंद करेगा। तो Sapna ने उस वक्त में कहा कि नहीं ये तो मेरी वीडियो बना रहा है, मतलब मेरे Channel के लिए वीडियो बना रहा है। तो सास ने कहा नहीं मुझे किसी की वीडियो में नहीं आना, यानी कि वो किसी भी तरीके से नहीं चाहती थी कि किसी भी तरीके से इनका प्रमोशन हो जाए। बट जो इनका Channel है, इनके भाई का जो Channel है, मतलब ये कहे कि Anshu के जो ताऊ के लड़के का Channel है, वहां पर डीपी भी नहीं की लगी हुई है इनकी मम्मी की। आप सोच सकते हैं कि वो प्रमोशन करने को नाम भी इसी तरीके का रखा गया है स्नैपी बॉय, जिससे कि इनका प्रमोशन हो। अब वो चीज़ें हुई वहां पर, जिस वक्त पहले भी ये लड़ाई झगड़ा हुआ था, जब Sapna ने कुछ छुटमुट बातें बोली थी, छुटमुट चीज़ें खोली थी, तो अचानक से ही इनके ताऊ के लड़के के Channel पर वीडियो आ गई थी। Sapna ने उन्हें छेड़ा नहीं था, उन्होंने वीडियो डालनी शुरू कर दी, हमें भी बहुत कुछ पता है, हम भी बहुत कुछ बोल सकते हैं, ये है वो है, काफ़ी कुछ वो बोला था। वो तो लोगों ने उनकी बात नहीं सुनी और बहुत चीज़ें उनको सुनानी शुरू कर दी, जिस वजह से उन्होंने बोलना ही बंद कर दिया। नहीं तो थोड़ा सा भाव मिलता ना तो वो इंसान बहुत ज़्यादा गिर सकता था, क्योंकि उसको छेड़ा नहीं है, वो खामखा छिड़ गया इंसान। और उसने ये भी नहीं सोचा कि भाई उसी की वजह से जो तुम हो हो, नहीं तो तुमको कोई भी नहीं पूछने वाला था। ठीक है, एक तो Channel वो हो गया जिससे Defaming की जा सकती है Sapna की फ्यूचर में। दूसरा Channel कौन है? ये Anshu वाला Channel. मैं ये कहती हूँ कि Anshu ये चीज़ें करने के लिए कैपेबल नहीं है, ना ही वो ये चीज़ें करेगी। लेकिन फिलहाल वो जो Channel का एक्सेस है वो Anshu के अलावा उसके फादर के पास भी जा चुका है। जो फादर ये चीज़ें बोल सकता है, अरे ये तो शादी करके भाग जाएगी यहाँ से सामान लेके, वो क्या अब Sapna को Defaming करवाने के लिए नहीं करेगा? क्या जब उन लोग सोशल मीडिया पर उनकी पोल खोल रहे हैं, क्या ये सब चीज़ें नहीं की जा-, जाएगी? आप इस चीज़ को इस तरीके से लगा सकते हैं कि भाई अब उनको बदला लेना है। अगर उनको बदला ना लेना होता तो शायद ये चीज़ें ना करते। लेकिन आप सोचिएगा कि किस तरीके से आगे जाके, और इसका एक बहुत बड़ा प्रूफ देती हूँ मैं, जो Reaction Sapna के लिए आ रहे हैं ना, जो सपोर्ट में आ रहे हैं, उनको गालियाँ तक दी जा रही है, गालियाँ तक दी जा रही है हमारे कमेंट सेक्शन में। वो सब चले जाते हैं आउटबॉक्स में, हम लोग नहीं उनको प्रूव करते। Sapna के बारे में इतनी गंदी गंदी चीज़ें बोली जा रही है ना, जिनकी कोई आप उम्मीद भी नहीं कर सकते। ये तो जो चीज़ें हमने कॉम-, इन पे थंबनेल पे लिखते हैं और वीडियोस के अंदर बनाते हैं ना, ये बहुत कम है, बहुत कम है, बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं इससे। इसलिए ही मैं कह रही हूँ कि ये चीज़ें हो सकती है। अब ये चीज़ें मैं इतने दिनों से बोली जब से ये चीज़ें हो रही है, लेकिन आज इसी चीज़ों का खुलासा रेखा ने भी कर दिया। रेखा ने भी सेम चीज़ें बोली और रेखा ने ही पहले इनकी पोल भी खोल दी थी कि ये इतने सीधे नहीं है। उस वक्त Sapna ढाल बन के इनके सामने खड़ी हुई थी। अगर रेखा के पोल खोलने से के साथ में Sapna जरा सा हिंट दे देती ना इनकी, तो तभी उतर जानी थी। ये जो इज्जत बना के बैठे हुए थे ना सोशल मीडिया पर, वो इज्जत भी Sapna की वजह से बनी हुई थी। लेकिन सब कुछ ख-, बर्बाद हो जाता, पर Sapna ने वहां जाके संभाल लिया। बट अगर अब ये चीज़ें की जाती है, क्योंकि सास ससुर ना बोले ना और ये चीज़ें की जाए, मैं ये नहीं कहती कि सास ससुर करवाएंगे, मुझे ऐसा लगता है कि Sapna के ससुर फिर भी ठीक हैं, लेकिन जो दूसरी तरफ से जो भड़काया जा रहा है ना, अभी पता था, इतना पता था कि भाई जो स-, स-, सास है इनकी, उनको Anshu की फैमिली के द्वारा भड़काया जा रहा है, यानी कि सास के माई के द्वारा। लेकिन अब नई चीज़ें समझ में आ रही है कि तो इनके तो जो पिताजी को भी भड़काया जा रहा है कि आखिरकार इनका घर कैसे संभल गया दो लड़कों के जाने के बाद में।
ये चीज़ें इनके घर में हुई हैं। और मुझे एक चीज़ और की उम्मीद लगती है, पता ही नहीं आप लोगों को सही लगेगा या गलत लगेगा, अगर Sapna की दो बेटी की जगह दो बेटे होते ना तो ये चीज़ें होती ही नहीं। मीन्स ये इस तरीके से उनको जाने ही नहीं देते, क्योंकि इनको पता था कि इनके घर का वारिस है। अब इनको ऐसा लगता है कि क्या ज़रूरत है, लड़कियां तो आगे शादी करके चली जाएगी, हम क्यों करें। क्योंकि जो इंसान दो रह गए वो घर में किसके लिए करेंगे, सवाल उठ रहा है ना बार बार, किसके लिए करेंगे। तो भाई ये जो किया जा रहा है, घर इकट्ठा किया जा रहा है, Sapna के प्लॉट तक बिकवा दिए, मतलब आप खुद सोच सकते हैं कि अगर उनके प्लॉट तक बिचवा-, बिकवा दिए गए पहले से ही, यानी कि ये प्लानिंग अब की नहीं है, ये सब जो चीज़ें चली, जब वो ख़त्म हो चुकी ना लड़की, उसके सामान ख़त्म हो चुका, यानी कि उसका प्रॉपर्टी, उसका पैसा सब कुछ ख़त्म हो गया ना, उसके बाद में ये चीज़ें की गई है कि भाई अब बस ये खाली होगी। पहले तो उसको खाली करने के लिए यहाँ पे रखा हुआ था। जिस वक्त राजीव जी गए, राजीव जी के अकाउंट की सब डिटेल Sapna के पास में थी और जो फ़ोन था वो भी Sapna के पास में था, जिसके अंदर 25 लाख रुपए थे उनके अकाउंट में, जो कि Sapna ने निकाल के अपने ससुर को दिए हैं, ये आपको भी पता है। इतना ही नहीं, Sapna के नाम पे प्लॉट भी थे जो कि राजीव जी ने और Sapna ने, इन लोगों ने शायद खरीदे थे, तो वो भी बिकवा दिए गए। किस लिए? घर खरीदने के लिए। और लास्ट में जब उसने घर को मांगा कि घर मुझे दे दो, मैं पैसे दे दूंगी, हाँ बोलकर फिर वो ना कर दिया। आप सोचो इनके पास में यहाँ पे भी घर है, अब ये बोल रहे हैं कि हम तो मथुरा रहेंगे, तो इनके बार एक बार ये नहीं पूरा हुआ कि चल हम मथुरा रह लेंगे तो इस घर में रह लियो, इस घर का क्या करोगे भैया, इस घर का? और अगर इन्हें मथुरा में रहना है तो इनका तो एक जिम भी है, वो कौन करेगा? तो ये सब चीज़ें प्लानिंग है। वो मथुरा वाला घर किसी के नाम नहीं होना है, वो मथुरा वाला घर ना ये लोग जाएंगे ना ये रहेंगे, इनका सिर्फ प्लानिंग इतना है कि किसी तरीके से Sapna को तोड़ दिया जाए। लेकिन इनको भी पता नहीं है कि सोशल मीडिया पर कितनी ज़्यादा पावर है, इनको हिला के रख देंगे, इनको समझ में नहीं आ रहा है। और अगेन मैं ये कहूँगी कि जो ये गुस्सा है ना, ये Sapna के सास ससुर के लिए नहीं है, ये उनके लिए है जो कि बिल्कुल सोच ही नहीं रहे हैं यार, क्या क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। और अगर इन दी फ्यूचर Sapna के लिए Defaming होती है, जो कि अभी 90% चांसेस हैं, अभी तो ये लोग इत-, इसलिए नहीं बोल रहे क्योंकि Sapna के पास प्रूफ है। अगर ये प्रूफ ना होते ना, फिर देखना क्या हालत होती, बहुत बुरी हालत होती। Sapna ने तो बहुत समझदारी के साथ में काम किया है, लेकिन इन अभी जो चीज़ें जो ख़राब होने वाली है ना सोशल मीडिया पर, अब ये भी हो सकता है कि Defaming की जाए, फिर शु-, जो Reaction channel वाले हैं उनको दिमाग भटकाया जाए कि देखो ये चीज़ें यहाँ ऐसी थी, यहाँ से ऐसी थी, फिर Sapna को तोड़ने की कोशिश की जाए। लेकिन हर कोई बदलने वाला नहीं है, हर कोई आपके जैसा नहीं है। आप यूँ सोच रहे हो किसी को गाली दे के पीछे हटा लोगे, किसी को बद्दुआ दे के पीछे हटा लोगे, तो ऐसा नहीं होगा भाई।
नहीं होगा, बहुत लोग खड़े हैं उसके साथ में। एक दो Reaction channel वालों को आप हटा सकते हो, लेकिन जो इतनी जो जनता खड़ी हुई है ना, उसको कहाँ से हटाओगे? और ले आओ जितने लोगों को लाना है, जितनी Defaming करवानी है कोशिश कर लो, बहुत से लोग उसके सपोर्ट में खड़े हैं। तो चलिए हम करते हैं वीडियो को एंड, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thank you so much. Please channel को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you.